मेरे प्यारे दोस्तों, महाराष्ट्र cm uddhav thackeray का sushant singh rajput मामले में एक बयान आया है जो मैं समझता हूं आप लोगों को सुनना चाहिए। दरअसल महाराष्ट्र सरकार के एक साल पूरे होने पर शिवसेना के मुखपत्र सामना के एडिटर संजय राउत के साथ उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान Uddhav thackeray से सवाल पूछा गया कि अभी आपको sushant singh rajput मामले को देखकर क्या लगता है, जिस तरह से आज से कुछ दिन पहले सुशांत के केस को लेकर हलचल मची हुई थी, तो अभी के प्रेजेंट सिनेरियो के ऊपर आपको क्या लगता है। इसके जवाब में Uddhav thackeray ने कहा कि मैं सुशांत के तरफ करुणा भरी निगाहों से देखता हूं। इलेक्शन के बाद ये पूरा मुद्दा शांत हो चुका है। एक लड़का जो अब हमारे बीच नहीं है उसको लेकर राजनीति की गई। Uddhav thackeray ने उन नेताओं पर सीधा निशाना साधा जिन नेताओं ने sushant singh rajput मामले में कथित राजनीति की थी। उन पर निशाना साधते हुए कहा कि दुर्भाग्य से एक युवक की जान चली गई और उस गई हुई जान पर राजनीति करते हो, कितने निचले स्तर पर जाते हो, ये विकृति से भी गंदी राजनीति है। उस पर अलाव जलाकर आप रोटियां सेकते हो, यही आपकी औकात है। Uddhav thackeray जी ने सीधा निशाना उन पार्टियों पर तो साध दिया, लेकिन हजारों करोड़ों सुशांत के फैंस जो दिन रात सुशांत को जस्टिस दिलवाने के लिए लड़ रहे हैं, उनके लिए वो कुछ भी नहीं बोले। क्या विचार है आपका, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से जुड़ जाएं। मैं बहुत जल्द मिलूंगा आप सबसे अगली वीडियो में और एक नए अपडेट के साथ।